Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Recent Advances of DRT Part Second. जैसा कि आपको पता है रिसेंट एडवांसेस में हमने टॉपिक स्टार्ट किया था अल्ट्रासोनोग्राफी। लगभग इसका 50% पार्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। आगे के टॉपिक्स हम आज इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। जैसा कि आपको पता है आगे के लेक्चर या फिर आगे के टॉपिक्स डिस्कस करने से पहले हम डेली अपने जो पीछे के जो टॉपिक्स होते हैं उनका एक शॉर्ट रिवीजन करते हैं, वैसा ही हम आज भी करेंगे, ठीक है। तो पीछे के टॉपिक्स में जो अपना लास्ट लेक्चर था, लास्ट लेक्चर में हमने ट्रांसड्यूसर के जो टाइप्स थे उसके बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको फिर से बता दूँ ट्रांसड्यूसर क्या है। ट्रांसड्यूसर एक ऐसी डिवाइस है जो अल्ट्रासोनोग्राफी में अल्ट्रासाउंड वेव्स का प्रोडक्शन करती है और यह एक ऐसी डिवाइस है जो प्रोडक्शन के साथ साथ अल्ट्रासाउंड वेव्स का डिटेक्शन भी करती है, ठीक है। इसके प्रिंसिपल्स वगैरह की बात अपन बहुत बार कर चुके हैं, ठीक है। मेन अपना टॉपिक था टाइप्स ऑफ द ट्रांसड्यूसर, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ट्रांसड्यूसर है उसके अंदर कौन से क्रिस्टल्स होते हैं, पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स। तो ये जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स है इनके अरेंजमेंट, ठीक है, यानी कि किस तरीके से आपने ट्रांसड्यूसर के अंदर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स को अरेंज किया है इसके बेसिस पे। और दूसरा अल्ट्रासोनोग्राफी में आप जब भी किसी बॉडी का डायग्नोसिस करते हो या फिर बॉडी पार्ट का डायग्नोसिस करते हो तो कौन से बॉडी पार्ट का डायग्नोसिस कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग भी ट्रांसड्यूसर को बहुत सारे टाइप्स के अंदर डिवाइड किया गया है, ठीक है। जैसा कि आपको लास्ट लेक्चर में बताया था तीन प्रकार के मेन इसके डिवीजन है अकॉर्डिंग टू द या फिर basis of the arrangement of piezo electric crystals. That means कि पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स के अरेंजमेंट के बेसिस पे हमने इसको मेनली तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट आपका था लीनियर एरे, सेकंड आपका था फेज्ड एरे और थर्ड आपका कौन सा था, एनुलर एरे, ठीक है। लीनियर एरे के बारे में हमने डिटेल के अंदर लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, ठीक है। उसको एक बार हम दोबारा डिस्कस कर लेते हैं कि आपका लीनियर एरे क्या था। लीनियर एरे के अंदर वो ट्रांसड्यूसर आते हैं या फिर ऐसे ट्रांसड्यूसर जिनके अंदर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल का अरेंजमेंट एक लीनियर, एक सीक्वेंस और एक परफेक्ट ऑर्डर के अंदर होता है, ठीक है। उस टाइप के ट्रांसड्यूसर को हम लीनियर ट्रांसड्यूसर या फिर उस टाइप के अरेंजमेंट को हम लीनियर एरे बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर भी दो प्रकार के आते हैं, एक रेक्टिलीनियर प्रोब्स और एक कर्विलीनियर प्रोब्स। रेक्टिलीनियर जहाँ पे आपका फील्ड ऑफ व्यू कैसा मिलता है आपको, रेक्टेंगल मिलता है। और इनकी जो सरफेस होती है, यानी कि जहाँ पे आपके ट्रांसड्यूसर की जो कंपोनेंट है मैचिंग लेयर पाई जाती है, जो आउटर सरफेस होती है जो स्किन को टच होती है, ठीक है, वो सरफेस इसकी कैसी होती है, रेक्टेंगल टाइप में होती है, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें कर्वीलिनियर प्रोब्स की, तो कर्वीलिनियर प्रोब्स वो प्रोब्स है जिसके अंदर आपकी जो आउटर सरफेस होती है इसकी वो कैसी होती है, कर्व्ड पाई जाती है, ठीक है। और इसके अंदर जो field of view of beam of the ultrasound पाया जाता है वो कैसा मिलेगा आपको, पैरेललोग्राम लाइक, ठीक है, जैसे आपका पैरेललोग्राम होता है वैसा यहाँ पे आपको फील्ड ऑफ व्यू देखने को मिलेगा। लास्ट लेक्चर में हमने लीनियर प्रोब्स के एग्जाम्पल्स के बारे में भी डिस्कस किया था, ठीक है, कि कौन-कौन से इसके एप्लीकेशन है या मतलब कौन-कौन से बॉडी पार्ट के डायग्नोसिस में ये काम आता है। दूसरा, जैसे कि इसकी हमने इमेजेस भी देखी थी अच्छे से, ठीक है, ट्रांसड्यूसर की प्रोब्स की या फिर इनकी जो फील्ड ऑफ व्यू है उनकी भी हमने अच्छे से इमेज देखी थी और इसको डिटेल में डिस्कस किया था। एक चीज़ और अपन ने डिस्कस की थी वहाँ पे कि लीनियर जो एरे होता है या फिर लीनियर ट्रांसड्यूसर होता है उनकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, पाँच से दस मेगा हर्ट्ज, ठीक है। जैसा कि हमने टाइप्स ऑफ ट्रांसड्यूसर के अंदर तीन टाइप के मेनली पढ़े थे, लीनियर, फेज्ड एंड एनुलर। जो लीनियर ट्रांसड्यूसर था या फिर लीनियर एरे था वो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर लिया, उसका शॉर्ट रिवीजन भी हमने अभी कर लिया है। तो अब जो आगे के दो बच गए, कौन से, एक आपका फेज्ड एरे और दूसरा एनुलर एरे। इन दोनों टाइप्स के ट्रांसड्यूसर के बारे में हम आज डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Now we will discuss about the second type of the transducer which is known as phased array या फिर फेज्ड ट्रांसड्यूसर, ठीक है। इसके बारे में हम आप भी पढ़ेंगे डिटेल के अंदर। Phased array probes contain piezoelectric crystal elements which are energized in a specific order or sequence, ठीक है। That means ये हुआ कि यहाँ पे या फिर फेज्ड एरे या फिर फेज्ड जो ट्रांसड्यूसर होते हैं इसके अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपके जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स हैं उनका अरेंजमेंट कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स होते हैं वो एनर्जाइज्ड कैसे, एनर्जाइज्ड मतलब उनको एनर्जी मिलना, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जब उनको मिलेगी तब वो क्या करेंगे, आपकी जो प्रेशर वेव्स है वो ट्रांसमिट करेंगे, ठीक है। तो यानी कि उनको एनर्जाइज्ड करते हैं वो हम किस में करते हैं, एक सीक्वेंस के अंदर एनर्जाइज्ड करते हैं या फिर एक स्पेसिफिक ऑर्डर के अंदर उनको सीक्वेंस के अंदर एनर्जाइज्ड किया जाता है, ठीक है। All the crystals elements are energized simultaneously. They act as the single probe, but if the crystal element energized in a separate manner, then the US beam sweeps across the patient, which is called steering. ठीक है, मतलब यहाँ पे जो क्रिस्टल्स होते हैं उनका अरेंजमेंट इस तरीके से होता है कि अगर हम एक एक क्रिस्टल को साइमल्टेनियसली क्या करें, एनर्जाइज्ड करें, तो हर क्रिस्टल किस तरीके से बिहेव करेगा, लाइक अ प्रोब, यानी कि वो खुद भी क्या है, एक प्रोब है या फिर एक ट्रांसड्यूसर की तरह हर एक क्रिस्टल यहाँ पे बिहेव करता है। तो हम वहाँ पे क्या करते हैं कि वो जो क्रिस्टल्स उन होते हैं उनको एक सीक्वेंस के अंदर एनर्जाइज्ड करते हैं, ठीक है। If the crystal elements energized in a separate manner, अगर उनको इस तरीके से अपन ने एनर्जाइज्ड नहीं किया या फिर किसी दूसरे मैनर से उनको एनर्जाइज्ड किया तो वहाँ पे क्या होगा, then the US beam sweeps across the patient. तब क्या होगा, जो आपकी यूएस की बीम होगी यानी मतलब अल्ट्रासाउंड बीम होगी वो पेशेंट के ऊपर से क्या हो जाएगी, स्विप हो जाएगी, विच इज कॉल्ड स्टीयरिंग, जिसको अपन क्या बोलते हैं, स्टीयरिंग बोलते हैं, ठीक है। तो that means ये जो स्टीयरिंग की जो प्रॉब्लम है इसको दूर करने के लिए हमको क्या करना होगा, उनको एक सीक्वेंस के अंदर एनर्जाइज्ड करना होगा यहाँ पे, ठीक है। These probes have frequency 3.5 to 11.5 megahertz, ठीक है। जैसा अपन ने लीनियर में बात की थी कि लीनियर में जो प्रोब्स होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, 5 से 10 मेगाहर्ट्ज। वैसे ही जो आपका फेज्ड एरे है, फेज्ड एरे के अंदर इनकी टिपिकल फ्रीक्वेंसी कितनी पाई जाती है, 3.5 से 11.5 मेगाहर्ट्ज। नॉर्मल सी बात है कि इसके अंदर जो क्रिस्टल्स होते हैं वो इस प्रकार के होते हैं कि वो एक खुद किस तरीके से बिहेव करते हैं, लाइक अ ट्रांसड्यूसर। हर एक क्रिस्टल अपने आप को क्या मानता है, यहाँ पे ट्रांसड्यूसर की तरह बिहेव करता है। तो अगर हम उनको एक साथ यहाँ पे अगर एनर्जाइज्ड कर देंगे तो फिर क्या होगा, जो भी आपकी अल्ट्रासाउंड बीम होगी वो पेशेंट के ऊपर से स्वाइप कर जाएगी। इस वजह से हम उनको क्या करते हैं, हर एक क्रिस्टल्स को एक डिले टाइम के बाद में एनर्जाइज्ड किया जाता है, एक स्पेसिफिक ऑर्डर के अंदर उनको एनर्जाइज्ड किया जाता है, एक सीक्वेंस के अंदर उनको एनर्जाइज्ड किया सक-, जा सकता है। In order to perform such type of sweeping ultrasound beam, each crystal energized in a delay time, ठीक है। यानी कि जो आपके क्रिस्टल्स है उनको एनर्जाइज्ड एक डिले टाइम, मतलब फो-, अपना ये हुआ कि जैसे आपका फर्स्ट क्रिस्टल एनर्जाइज्ड होगा उसके कुछ समय बाद सेकंड होगा, फिर आपका थर्ड होगा, इस प्रकार से यहाँ पे ये क्रिस्टल्स एनर्जाइज्ड होंगे, ठीक है। So that the swivelled angle will be 45 degree either positive और नेगेटिव। तो यहाँ पे क्या होगा, अल्ट्रासाउंड बीम के अंदर जो एंगल आएगा वो कितना आएगा यहाँ पे 45 degree, which is either positive और नेगेटिव, जो पॉजिटिव भी हो सकता है और आपका नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, एक अपन ने इधर डायग्राम बनाया क्रिस्टल्स का 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो क्रिस्टल्स हैं ये क्या हो रहे हैं, एक सीक्वेंस के अंदर एनर्जाइज्ड हो रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक फेज आ रही है 45 डिग्री एंगल की, ठीक है। तो इस टाइप के जो ट्रांसड्यूसर होते हैं उनको अपन बोलते हैं फेज्ड एरे या फिर फेज्ड ट्रांसड्यूसर। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो कि जो फेज्ड एरे होते हैं या फिर फेज्ड ट्रांसड्यूसर होते हैं नॉर्मल, वो किस टाइप के आपको दिखते हैं, ठीक है। फेज्ड एरे को समझने के लिए हमने यहाँ पे एक और डायग्राम बनाया है, ठीक है, उसमें भी आप अच्छे से देख सकते हो। जैसे कि इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि आपके जो क्रिस्टल्स हैं, ठीक है, वो क्या कर रहे हैं, एक फेज के अंदर, ठीक है, जो आपकी अल्ट्रासाउंड बीम है उसको ट्रांसमिट कर रहे हैं, उसका प्रोडक्शन कर रहे हैं। यहाँ पे जो आपके ट्रांसमिशन ऑफ अल्ट्रासाउंड वेव है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से अल्ट्रासाउंड की बीम्स निकलती हैं। आप इनको लीनियर एरे से कंपेयर कर सकते हो, कंपैरिजन कर सकते हो। जो आपका लीनियर एरे था उसके अंदर स्केल लाइन थी, ठीक है, वहाँ पे अपन ने मेंशन भी किया था स्केल लाइन, यानी एक स्केल की लाइन की तरह वहाँ पे अल्ट्रासाउंड बीम आती है। बट जो आपका फेज्ड एरे होता है या फिर फेज्ड ट्रांसड्यूसर होता है उसमें ऐसा नहीं होता है। उनकी अल्ट्रासाउंड बीम को आप अच्छे से यहाँ पे देख सकते हो, समझ सकते हो कि यहाँ पे उनके बीच में कैसा एक सिविल्ड एंगल आता है, ठीक है, वो भी कितना 45 degree, which is either positive और नेगेटिव। और दूसरी बात, यहाँ पे जो क्रिस्टल्स होते हैं वो खुद किस तरीके से बिहेव करते हैं, like a probe, like a transducer. इसलिए वो जो क्रिस्टल्स हैं उनको हम एक सीक्वेंस के अंदर एनर्जाइज्ड करते हैं, मतलब एक सीक्वेंस के अंदर हम, हम उनको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। जैसे ही हमने फर्स्ट को प्रोवाइड कर दी, फिर हम कुछ समय लेंगे, उसके बाद में हम सेकंड को प्रोवाइड करेंगे। मतलब ये फेज्ड एरे ट्रांसड्यूसर का आपका मैकेनिज्म है वहाँ पे कि आपके जो क्रिस्टल्स हैं उनको एक सीक्वेंस के अंदर एनर्जी मिलती है और वो एक सीक्वेंस के अंदर वहाँ पे क्या करते हैं, अल्ट्रासाउंड बीम का प्रोडक्शन करते हैं। फेज्ड एरे को समझने के लिए हमने एक और डायग्राम दिया है यहाँ पे, इसके अकॉर्डिंग भी देख के आप समझ सकते हो, ठीक है, कि फेज्ड एरे ट्रांसड्यूसर किस तरीके से वर्क करता है। यहाँ पे तीन कंडीशन है, वन टू थ्री। जैसा कि हमने वहाँ पे बात की थी plus minus forty five degree, तो यहाँ पे क्या होगा, फॉर एग्जांपल अगर प्लस वन में, सॉरी वन के अंदर आपके कितने डिग्री एंगल आ रहा है, प्लस फोर्टी फाइव डिग्री, तो थ्री पे कितना होगा यहाँ पे माइनस का फोर्टी फाइव डिग्री, यानी कि दोनों एंगल आते हैं, एक प्लस फोर्टी फाइव डिग्री और एक माइनस फोर्टी फाइव डिग्री। और ये एनर्जाइज्ड कैसे होते हैं, जैसे फर्स्ट के अंदर जो आपका फर्स्ट क्रिस्टल है सबसे पहले वो एनर्जाइज्ड होगा, फिर आपका सेकंड होगा, फिर थर्ड होगा, फिर फोर्थ होगा। इसी तरीके से सारे के सारे क्रिस्टल्स एक डिले टाइम यानी एक टाइम लेते हुए एनर्जाइज्ड होंगे और अल्ट्रासाउंड बीम का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं फेज्ड एरे के अंदर भी कई प्रकार के ट्रांसड्यूसर होते हैं जिनको हमने डिवाइड किया according to the diagnosis of the body organ, ठीक है, यानी कि अपन कौन से बॉडी ऑर्गन का डायग्नोसिस कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हमने इनको निम्नलिखित भागों में डिवाइड किया था। जैसे कि आपके जो थे इकोकार्डियोग्राफी, ठीक है, दूसरा था इंट्रावेस्कुलर ब्लड वेसल्स, तीसरा था एंडोकैविटरी। सबसे पहले हम बात करते हैं इकोकार्डियोग्राफी की।
Now we will discuss about the echocardiography. जैसे कि आपको यहाँ पे वर्ड से समझ आ रहा है इको, इको के बारे में मैंने पहले भी बात की थी। क्या होता है echo? Reflected beam of the ultrasound is known as echo, यानी कि अल्ट्रासाउंड बीम की जो रिफ्लेक्टेड बीम होती है, जब आपकी अल्ट्रासाउंड बीम किसी भी सरफेस से टकराती है जिसका अकोस्टिक इम्पिडेंस अलग हो, ठीक है, तो उसकी सेपरेटिंग सरफेस से टकराने के बाद में वो वापस आती है उसी एंगल से, तो वो जो वापस अल्ट्रासाउंड बीम आती है उसको अपन क्या बोलते हैं? इको बोलते हैं, ठीक है। और मेनली वो जो बीम होती है वही आपकी क्या करती है, अल्ट्रासोनोग्राफी की इमेजिंग बनाने में हेल्प प्रोवाइड करती है, ठीक है। दूसरा वर्ड है यहाँ पे कार्डियो। कार्डियो वर्ड किससे रिलेटेड आपका? हार्ट से, ठीक है। तो अपन यहाँ पे समझते हैं echocardiography is a diagnosis in which ultrasound waves are used to produce the live image of the heart. That means echocardiography एक ऐसा प्रोसीजर है जिसके अंदर हम हार्ट का डायग्नोसिस करते हैं, किसकी हेल्प से? अल्ट्रासाउंड वेव्स की हेल्प से। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे किस टाइप के ट्रांसड्यूसर काम में लिए जाते हैं। जैसा कि हम पढ़ रहे हैं कि ये फेज्ड एरे के अंदर आ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो फेज्ड के टाइप के जो ट्रांसड्यूसर है वो यहाँ पे काम में लिए जाएँगे। That means कि जो आपका इकोकार्डियोग्राफी का प्रोसीजर है उसके अंदर भी फेज्ड एरे टाइप के ट्रांसड्यूसर्स काम में लिए जाते हैं। जैसा कि यहाँ पे भी हम डायग्राम में देख रहे हैं कि इकोकार्डियोग्राफी के अंदर जो आपका नॉर्मल फेज्ड ट्रांसड्यूसर है वही काम में लिया जाता है। इकोकार्डियोग्राफी आपको समझ में आ चुका होगा, एक बार दोबारा से डिस्कस कर लेते हैं, एक बार दोबारा से बता देता हूँ। इकोकार्डियोग्राफी एक ऐसा प्रोसीजर है जिसके अंदर हम अल्ट्रासाउंड वेव्स की सहायता से हार्ट की लाइव इमेजिंग या फिर हार्ट की कोई भी पैथोलॉजिकल कंडीशन, डिजीज कंडीशन को अल्ट्रासाउंड वेव्स की सहायता से डायग्नोस करते हैं। उसी प्रोसीजर को हम इकोकार्डियोग्राफी कहते हैं, ठीक है। फेज्ड एरे के अंदर हमने मेनली तीन पार्ट में डिवाइड किया था इसको, इकोकार्डियोग्राफी, ठीक है, intravascular blood vessels and third is the endocavitary. Echocardiography के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब हम बात करते हैं सेकेंड इंट्रावेस्कुलर ब्लड वेसल्स के बारे में, ठीक है। जैसा कि आपको बताया कि इंट्रावेस्कुलर ब्लड वेसल्स, ठीक है, that means कि ब्लड वेसल्स के हम यहाँ पे क्या करेंगे, इन्वेस्टिगेशन करेंगे। अब ऑब्वियस सी बात है कि आपकी जो ब्लड वेसल्स की जो स्ट्रक्चर होती है वो छोटी होती है, तो वहाँ पे आप जो प्रोब्स काम में लोगे वो कैसे होंगे, पेंसिल बीम प्रोब्स, ठीक है। अब पेंसिल बीम प्रोब्स, ऑब्वियस सी बात है आपको यहाँ पे नाम से समझ में आ रहा है कि वो प्रोब्स या फिर वो ट्रांसड्यूसर जिसके अंदर आपकी जो अल्ट्रासाउंड की जो बीम होगी वो कैसी होगी, पेंसिल बीम टाइप होगी। मतलब, मतलब ब्लड वेसल्स के डायग्नोसिस के लिए हमको पेंसिल बीम प्रोब्स चाहिएंगे, ठीक है। तो इनको भी हमने फेज्ड एरे के अंदर डाला है और फेज्ड एरे के सेकंड पार्ट है ये कि पेंसिल बीम प्रोब्स यूज किए जाते हैं किसके लिए, ब्लड वेसल्स की डायग्नोसिस के लिए, ठीक है। अब ब्लड वेसल्स के अंदर हम क्या डायग्नोस करेंगे, ब्लड जो आपका होता है उसकी विस्कोसिटी के बारे में, ठीक है, उसके जो वेलोसिटी है उसके बारे में, उसका फ्लो कैसे हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम किस में करेंगे, इंट्रावेस्कुलर ब्लड वेसल्स की जो डायग्नोसिस है उसके अंदर हम डायग्नोस करेंगे। और यहाँ पे आप जो प्रोब्स काम में लोगे वो कैसे होंगे, पेंसिल बीम प्रोब्स, ठीक है। Transducer in which pencil beam of ultrasound is used for the diagnosis of intravascular blood vessels, यानी कि ऐसा ट्रांसड्यूसर जिसके अंदर हम पेंसिल बीम काम में लेते हैं, किसके डायग्नोसिस के लिए, इंट्रावेस्कुलर ब्लड वेसल्स के डायग्नोसिस के लिए। अब अपन बात करते हैं थर्ड टाइप। थर्ड टाइप में था आपका एंडोकैविटरी प्रोब्स, ठीक है। यहाँ पे भी आपको नाम से समझ में आ रहा है कि हमें क्या कर रहे हैं, कोई भी ह्यूमन बॉडी की कैविटी का डायग्नोसिस कर रहे हैं, ठीक है। तो ह्यूमन बॉडी की कैविटी का डायग्नोसिस करने के लिए जो भी प्रोब्स या फिर जिस टाइप के प्रोब्स काम में लिए जाते हैं उनको हम बोलते हैं एंडोकैविटरी प्रोब्स, ठीक है। These probes or transducer inserted into the cavity for any diagnosis of pathological condition in the cavity. For example, अपने को कोई भी ह्यूमन बॉडी की जो कैविटी है या फिर ह्यूमन बॉडी पार्ट है जिसके अंदर कैविटी है उसका अगर डायग्नोसिस करना है, ठीक है, अल्ट्रासोनोग्राफी के अंदर, तो हम वहाँ पे क्या करते हैं कि आपका जो ट्रांसड्यूसर है उसको उस कैविटी के अंदर इंसर्ट किया जाता है। Then फिर क्या किया जाता है, उस कैविटी के जो पैथोलॉजिकल कंडीशन है या फिर जो डिजीज कंडीशन है उनके बारे में डायग्नोस किया जाता है। तो उन टाइप के जो ट्रांसड्यूसर्स होते हैं उनको हम बोलते हैं endocavitary probes. According to the diagnosis of human body cavity, these probes are divided into following. अब हमने इनको क्या किया कि जो एंडोकैविटरी प्रोब्स थे इनको अलग-अलग बॉडी पार्ट के अकॉर्डिंग भी हमने डिवाइड कर दिया। फर्स्ट आता है आपका ट्रांस इसोफेजियल, ठीक है। तो ट्रांस इसोफेजियल में क्या होता है कि आपका जो प्रोब है उस वो कहाँ पे एंटर किया जाता है, इसोफेगस के अंदर एंटर किया जाता है। फिर हम यहाँ पे किसकी इमेज लेते हैं, हार्ट की इमेज लेते हैं, ठीक है। जैसा कि आपको पता है इसोफेगस के पास में होता है आपका हार्ट, ठीक है। अगर हम इसोफेगस के अंदर ट्रांसड्यूसर को एंटर करा के अगर हार्ट की इमेज लेंगे तो वो इमेज आपको ज़्यादा क्लियर विजिबल होगी, या फिर अपन बात करें कि वहाँ पे आपका डायग्नोसिस ज़्यादा प्रॉपर होगा, ठीक है। दूसरा आता है आपका एंडोरेक्टल प्रोब्स, ठीक है, जो कौन से बॉडी पार्ट के लिए काम में लिया जाता है, प्रोस्टेट ग्लैंड के लिए, ठीक है, या फिर प्रोस्टेट जो हमारा ह्यूमन बॉडी का पार्ट है उसके लिए हम क्या करते हैं, या फिर उसके डायग्नोसिस के लिए हम एंडोरेक्टल प्रोब्स को काम में लेते हैं। इन प्रोब्स को कहाँ पे इंसर्ट किया जाता है, ह्यूमन बॉडी के रेक्टम में इंसर्ट करके हम प्रोस्टेट का डायग्नोसिस करते हैं, ठीक है। थर्ड आपका आता है यहाँ पे एंडोवेजाइनल प्रोब्स, जो आपकी जो फीमेल होती है उनके जो पेल्विक बॉडी पार्ट होता है, ठीक है, अगर उसका हमें डायग्नोसिस करना है अच्छे से तो उसके लिए हम कई बार एंडोवेजाइनल प्रोब्स काम में लेते हैं, जिनको फीमेल की वेजाइना के अंदर इंसर्ट करके हम किसी भी पेल्विक रीजन का डायग्नोसिस अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। जैसा कि आप इमेजेस के अंदर देख सकते हो एंडोकैविटरी प्रोब्स किस टाइप के होते हैं, ठीक है।
मेनली एंडोकैविटरी प्रोब्स उन बॉडी पार्ट के डायग्नोसिस के लिए काम में लिया जाता है जिनका डायग्नोसिस अगर हम बाहर से करें या फिर जो आपको माना जाए कि जो आपका ट्रांसड्यूसर है अगर वो ह्यूमन बॉडी के बाहर रखा जाए और then अगर हम ह्यूमन बॉडी पार्ट का डायग्नोसिस करें, तब उस बॉडी पार्ट की अगर इमेज अच्छे से नहीं आ रही है या फिर उसका प्रॉपर डायग्नोसिस नहीं हो रहा है, तब हम क्या करते हैं, कैविटी के अंदर ट्रांसड्यूसर को इंसर्ट करके फिर हम क्या करते हैं, उस बॉडी पार्ट का डायग्नोसिस करते हैं। बहुत सारे ट्रांसड्यूसर हम यहाँ पे अभी देखेंगे, ठीक है, कि एंडोकैविटरी ट्रांसड्यूसर होते हैं वो किस टाइप के होते हैं, अगर आपको कहीं पे देखने को मिले तो आप कैसे उन्हें पहचानोगे, ठीक है। Now we will discuss about the last type of the transducer which is known as annular array, ठीक है। अभी हमने दो पार्ट के बारे में डिस्कस किया, फर्स्ट आपका था लीनियर, सेकंड आपका था फेज्ड एरे। लीनियर के अंदर आपके जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स होते हैं उनका अरेंजमेंट लीनियर होता है, यानी एक लाइन में होता है, एक सीक्वेंस के अंदर होता है, ठीक है। और जो आपका फेज्ड एरे था, फेज्ड एरे के अंदर क्या किया कि आपके जो क्रिस्टल्स होते हैं वो इस तरीके से अरेंज होते हैं कि वो खुद है ना एक ट्रांसड्यूसर की तरह बिहेव करते हैं, इसलिए हम उनको एक टाइम के अंदर या फिर एक डिले टाइम के अंदर एनर्जाइज करते हैं। ये सब हमने पढ़ा था। अब आपका जो एनुलर एरे आता है इसमें क्या होता है कि आपके जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स होते हैं वो किस फॉर्म में होते हैं, सर्कल्स के फॉर्म में होते हैं, ठीक है। या फिर उनकी जो लेयर्स है यहाँ पे बनाई जाती है वो किस फॉर्म में बनाई जाती है, सर्कल्स के फॉर्म में बनाई जाती है। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि जो आपकी बीम निकलेगी वो किस फॉर्म में निकलेगी, कंसेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में निकलेगी, ठीक है। If the arrangement of the piezoelectric crystals in the transducer is annular or concentric circles, then this type of transducer are considered as annular transducer. That means यानी कि ऐसे ट्रांसड्यूसर जिनके अंदर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स का अरेंजमेंट कैसा हो, या तो एनुलर हो या फिर कंसेंट्रिक सर्कल्स हो, तो उस टाइप के जो ट्रांसड्यूसर हैं उनको हम किस तरीके से कंसिडर करेंगे, एज ए एनुलर ट्रांसड्यूसर, ठीक है। Each concentric transducer element are energized with a delay time and it provide a focused beam which gives an excellent image quality, ठीक है। जैसा हमने phased annular sorry phased array के अंदर या फिर फेज्ड जो आपके ट्रांसड्यूसर थे उसमें डिस्कस किया था कि आपके जो क्रिस्टल्स थे पीजो इलेक्ट्रिक उनको हम क्या कर रहे थे, एक डिले टाइम के अंदर एनर्जाइज कर रहे थे, वैसा ही हम यहाँ पे करेंगे, ठीक है। जो आपके कंसेंट्रिक सर्कल्स होंगे बहुत सारे उनको हम क्या करेंगे, एक डिले टाइम में एनर्जाइज करेंगे, ठीक है। जैसे आप फर्स्ट सर्कल को एनर्जाइज करते हो फिर कुछ टाइम लेने के बाद वहाँ पे क्या होता है आपका सेकेंड एनर्जाइज होता है, इसी तरीके से वो सारे के सारे क्या होते हैं एनर्जाइज्ड होते हैं and it provide a फोकस्ड बीम। और यहाँ पे जो आपके एनुलर एरे हैं या फिर एनुलर ट्रांसड्यूसर है वो क्या प्रोवाइड करते हैं, एक फोकस्ड बीम प्रोवाइड करते हैं आपको। और जैसा कि आपको पता है, आपने रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में भी पढ़ा है कि कोई भी रेडिएशन बीम होती है वो अगर फोकस्ड होगी तो वहाँ पे आपको इमेज क्वालिटी गुड मिलती है, एक्सीलेंट मिलती है। ऑब्वियसली बात यहाँ पे भी है कि आपको इमेज क्वालिटी, क्वालिटी कैसे मिलेगी, एक्सीलेंट मिलेगी, अच्छी मिलेगी, ठीक है। जैसा कि आप नेक्स्ट डायग्राम में भी देख सकते हो कि एनुलर एरे या फिर एनुलर ट्रांसड्यूसर के अंदर हम किस तरीके से पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स का अरेंजमेंट करते हैं, ठीक है। कंसेंट्रिक सर्कल्स के अंदर यहाँ पे पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स का अरेंजमेंट किया जाता है। उसी के बारे में हम एक बार दोबारा से डिस्कस कर लेते हैं या फिर उनको समझ लेते हैं कि किस तरीके से उनका अरेंजमेंट किया जाता है। जैसा कि यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हो, ठीक है। अगर आप फ्रंट व्यू देखोगे, ऊपर ही ऊपर डायग्राम में दिखाया गया है वेव का फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू में आपको किस तरीके से वेव आती हुई दिखाई देगी। और नीचे हम यहाँ पे लेटरल व्यू देख रहे हैं तो देख रहे हैं बीच में आपको यहाँ पे फोकस्ड बीम मिल रही है और किस तरीके से आपके जो क्रिस्टल, जो क्रिस्टल्स हैं वो एक सर्कल्स के अंदर अरेंज्ड है और वो किस तरीके से वेव्स या फिर आपकी जो अल्ट्रासाउंड बीम है उसका प्रोडक्शन कर रहे हैं, ठीक है। This transducer provide high resolution image. जैसा हमने पहले भी बात की कि इमेज क्वालिटी अच्छी आती है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आपका इमेज का रेजोल्यूशन होगा वो भी कैसा प्रोवाइड होगा, अच्छा हाई, ठीक है। And used in dynamic focusing studies but not useful for colour Doppler imaging, यानी कि इसको हम हायर स्टडीज़ के अंदर, फोकसिंग स्टडीज़ के अंदर काम में लेते हैं, लेकिन इनको हम कलर डॉपलर में काम में नहीं ले सकते। अब कलर डॉपलर क्या होता है इसके बारे में वैसे तो हम अल्ट्रासोनोग्राफी के अंदर जो हमारा लास्ट टॉपिक है वो आपका कलर डॉपलर ही है, उसके बारे में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, बट फिर भी मैं आपको एक बार दोबारा से बता देता हूँ कि यहाँ पे कलर डॉपलर में क्या होता है, आपकी जो जितनी भी ब्लड वेसल्स है, ठीक है, जो आपका ब्लड का जो डायग्नोसिस होता है यूजिंग द अल्ट्रासाउंड बीम, ठीक है, उसको हम बोलते हैं यहाँ पे कलर डॉपलर। यहाँ पे कलरफुल इमेजेस प्रोवाइड की जाती हैं आपको, और इसका जो बेसिक प्रिंसिपल होता है वो क्या होता है, डॉपलर इफेक्ट। इसके बारे में डिटेल में हम लास्ट लेक्चर में, हमारे जो हमारा अल्ट्रासोनोग्राफी का जो लास्ट लेक्चर होगा उसके अंदर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने अल्ट्रासोनोग्राफी के अंदर बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की, ठीक है। हमारा जो ट्रांसड्यूसर का टाइप्स थे वो भी यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। अब हम जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके अंदर नए टॉपिक्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अल्ट्रासोनोग्राफी के ही नए टॉपिक्स के बारे में हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। Okay fine, thank you.